दोस्तों, कोरोना की वजह से देश भर में जो भी समस्या आई है उससे निपटने के लिए मोदी सरकार ने एक और नई योजना का ऐलान कर दिया है। इस योजना का नाम है आत्मनिर्भर भारत अभियान 2020। दोस्तों, देश में आर्थिक मंदी है, सभी कारोबार बंद है, ऐसे में गरीब तबके के लोगों को राहत देने के लिए आत्मनिर्भर भारत अभियान 20 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज का ऐलान मोदी जी ने कर दिया है। मोदी जी ने इस पैकेज का ऐलान कल 12 मई को रात 8 बजे देश के संबोधन के समय किया। मोदी जी के इस पैकेज के ऐलान का मुख्य उद्देश्य भारतवासियों को आत्मनिर्भर बनाना है। इस योजना का लाभ सूत्रों के अनुसार किसान, मजदूर, वृद्धा, विधवा, विकलांग, जनधन धारक, राशन कार्ड धारक, कुटीर उद्योग, लघु उद्योग वालों को मिलने वाला है। यानी कुल मिलाकर सभी वर्गों को इस योजना का लाभ मिलने वाला है, जो कि आत्मनिर्भर पैकेज का है, जिसमें 20 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज का ऐलान कर दिया गया है और इसी में से सभी को लाभ दिया जाएगा। भारत देश इस बड़े पैकेज के ऐलान के बाद पांचवें स्थान पर सबसे ज़्यादा आर्थिक पैकेज देने वाला देश बन गया है, जो अपने देश के जीडीपी का 10 परसेंट है। यानी देश के जीडीपी का 10 परसेंट जो है वो राहत पैकेज के रूप में देशवासियों को मोदी सरकार दे रही है। तो क्या लिखा हुआ है, पूरी खबर हम पढ़ लेते हैं हिंदुस्तान लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम पर। आप इसमें आकर सारी खबर पढ़ सकते हैं और जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो देखिए, इसमें नया अपडेट आया हुआ है जिसमें लिखा है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आज चार बजे बताएंगी कैसे होगा 20 लाख करोड़ के पैकेज का इस्तेमाल। इसे हम पढ़ लेते हैं। इसमें देखिए साफ साफ लिखा है, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आज चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए वो राहत पैकेज की बारीकियां बताएंगी। वह यह भी बताएंगी कि 20 लाख करोड़ का इस्तेमाल किन किन क्षेत्रों में किया जाएगा और इन्हें कितनी राशि दी जाएगी, इस राशि का इस्तेमाल कैसे किया जाएगा। कोरोना संकट से बेपटरी हुई देश की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को यानी कल के दिन 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा की थी। देखिए, इसमें लिखा हुआ है, फिक्की की अध्यक्ष संगीता रेड्डी ने कहा है कि पांच आधार अर्थव्यवस्था, बुनियादी ढांचा, व्यवस्था, जनसंख्या और मांग को मजबूत करने में भारत फिर से सतत वृद्धि के रास्ते पर आएगा। वहीं society of Indian automobile manufacturers ने उम्मीद जताई कि जब वित्त मंत्री पैकेज की बारीकियों की घोषणा करेंगी तो देश के वाहन उद्योग की मदद के लिए एक केंद्रित पैकेज का ऐलान करेंगी। किसानों की भी लगी है आस। देखिए, किसानों को भी ये आस लगी हुई है कि आर्थिक पैकेज के कुटीर उद्योग, गृह उद्योग, हमारे लघु मझोले उद्योगों को काफी उम्मीदें हैं। पीएम ने अपने राष्ट्र के नाम संबोधन में जो बातें कही हैं उस हिसाब से इस पैकेज में किसानों के लिए भी बहुत कुछ हो सकता है। मोदी ने कहा है कि आत्मनिर्भर भारत के हमारे संकल्प को मजबूत आधार है और ये आर्थिक पैकेज देश के उस श्रमिक के लिए है, देश के उस किसान के लिए है जो हर स्थिति, हर मौसम देशवासियों के लिए दिन रात परिश्रम कर रहा है। इसके मुताबिक यानी किसान को भी इस राहत पैकेज से कुछ फायदा जरूर मिलने वाला है। बता दें, कोरोना संकट से भारतीय अर्थव्यवस्था को उबारने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को 20 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज का ऐलान कर दिया है और यह भारतीय जीडीपी का लगभग 10 फीसदी है। इसके साथ ही भारत राहत पैकेज के देने वाले मामले में दुनिया का पांचवां बड़ा स्थान देश में बना चुका है। सबसे बड़ा राहत पैकेज देने वाला पहला देश जापान है और दूसरा स्थान अमेरिका का है। आज चार बजे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आएंगी और वो सारी बातें बताएंगी कि किस प्रकार से 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज में किन किन लोगों को क्या क्या लाभ दिया जाएगा। तो आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे ही कोई राहत पैकेज के बारे में ऐलान होता है, कोई नई जानकारी आती है तो आपको तुरंत उसकी जानकारी का अपडेट मिल जाएगा। क्योंकि ऐसा ही वीडियो मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूँ जिससे आपको लाभ मिलता रहे और मुझे आपका सहयोग मिलता रहे। तो जैसे ही राहत पैकेज का ऐलान के बारे में कुछ नई जानकारी आती है तो आपको बताई जाएगी। तब तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।